हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए यहाँ पे Idioms और Phrases पे video लेके आया हूँ। गाइस हमारा competitive exam में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है Idioms Phrases। हर exam में हमारा Idioms Phrases से कम से कम तीन से चार नंबर के क्वेश्चंस आते ही आते हैं। देखिए मैं आज आप लोग को यहाँ पे थर्टी प्लस Idioms और Phrases देने वाला हूँ। इससे पहले भी मैंने नंबर ऑफ वीडियोज़ में आपको Idioms और Phrases दिए थे। आज भी मैं आप लोग के लिए एक video लेके आया हूँ, इंपॉर्टेंट video है, अंत तक देखिएगा। और लास्ट में हम कुछ क्वेश्चंस आपसे पुट करेंगे जिसका आंसर आप मुझे कमेंट में देंगे। तो गाइस इस video को शुरू करने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी दबा दीजिए जिससे लेटेस्ट video आप लोग तक तुरंत पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। इन द गाइज ऑफ, तो इसमें देखिए गाइज का माना मतलब होता है भेष। क्या होता है, लोग गेटअप चेंज करते हैं, भेष बदल लेते हैं, तो वही है ये। इसका English में मतलब देखिए इन डिस्गाइज, यानी कि डिस्गाइज कर देना, भ्रमित कर देना। और हिंदी में अगर मैं इसका बताऊं मतलब, तो यानी कि छद्म वेशभूषा में, एक ऐसी वेशभूषा में, वेशभूषा में जिससे लोग आपको पहचान ना पाए, यानी कि यहाँ पे कैसी वेशभूषा, छद्म वेशभूषा। इन द लिव ऑफ, अब देखिए क्या होता है कि जब कोई इंसान कहीं पे जाना नहीं चाहता तो अपने स्थान पे किसी को भेज देता है। कभी-कभी क्या होता है कि किसी के स्थान पे जब आप काम करते हैं या कोई किसी के स्थान पे पहुंचता है तो वहां पे in the lieu of use हो जाता है। इसका क्या मतलब हो गया हमारा, इंस्टेड ऑफ, यानी कि के स्थान पर, किसी चीज के स्थान पर। आप कहते हैं ना इस चीज के स्थान पर हमें ये दे दीजिए, तो वहां पे इन द गेस ऑफ आ जाएगा Idioms Phrases। तो इसका मतलब आपकी समझ में आ गया होगा। अगला देखिए क्या है, टू एंड फ्रो। अब देखिए टू एंड फ्रो का क्या मतलब हुआ, टू एंड फ्रो का हमारा मतलब हो कि बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड। बैकवर्ड यानी कि पीछे और फॉरवर्ड मीन्स आगे, यानी कि जब आगे पीछे आप चलते हैं। और अगर मैं हिंदी में इसकी मीनिंग बताऊं तो हिंदी में हमारी मतलब होता है इसका इधर उधर घूमना, यानी कि आगे जाना फिर पीछे आना, इधर उधर घूमना। अच्छा, इसको मैं सेंटेंस में अगर यूज करना चाहूँ तो हम क्या कह सकते हैं, don't run to and fro, यानी कि इधर उधर मत घूमो। तो ऐसे इसको हम सेंटेंस में भी यूज कर सकते हैं। थ्रू एंड थ्रो, अब देखिए इसमें थ्रू एंड थ्रो जो हमारा ये फ्रेज है इसमें दो बार थ्रो आया है। अब यहाँ पे इसको आपको याद करना कैसे होगा, थ्रू एंड थ्रो का हमारा पहले मतलब देखिए क्या है। इसका मतलब होता है कंप्लीटली। English में अगर मैं बताऊं मतलब तो कंप्लीटली, और हिंदी में अगर कहें तो पूर्णतः, यानी कि पूरी तरह से।
जब कोई चीज़ आप पूरी तरीके से कंप्लीटली होता है या करते हैं तो वहां पे आपका क्या होता है, थ्रो एंड थ्रो, यानी कि थ्रो एंड थ्रो, एक बार किया, जो बचा कुचा था उसको फिर से कर दिया। इसमें थोड़ा सा सेंस लगाने की बात है यहाँ पे, क्योंकि दो बार थ्रो आया है, थ्रो एंड थ्रो। तो जब आपने उसको दो बार कर दिया तो वो काम क्या हो गया, पूरी तरीके से खत्म हो गया, कंप्लीटली हो गया। आउट एंड आउट। अब देखिए जैसे ऊपर वो थ्रो एंड थ्रो था, ये है आउट एंड आउट। इसका भी हमारा मतलब एक ही है और इसको भी आप कैसे याद करेंगे, वैसे ही याद करेंगे। आउट एंड आउट यानी कि एक ही काम को दो बार किया गया है। जब आप एक काम को दो बार करते हैं तो क्या हो जाता है, काम कंप्लीटली हो जाता है, पूरी तरीके से हो सकता है। तो English में कंप्लीटली और हिंदी में क्या, पूरी तरह से। नेक्स्ट क्या है, बाय हुक और बाय क्रुक। अब देखिए इसका क्या मतलब हुआ, अच्छी या बुरी किसी भी प्रकार से। हिंदी में अगर मतलब बता दे पहले आपको, अच्छे या बुरे किसी भी प्रकार से। कहने का क्या मतलब कि मुझे कुछ परवाह नहीं है। लोग कहते हैं ना मुझे कोई परवाह नहीं है, अच्छा हो या बुरा हो मुझे तो ये चाहिए। तो वहां पे आपका Phrases क्या यूज हो जाता है, बाय हुक और बाय क्रुक, किसी भी तरह से, किसी भी तरह से। और English में क्या होगा, नो मैटर व्हाट हैपेंस, कोई मैटर नहीं करता कि क्या होने वाला है, लेकिन उसके लिए आप क्या कहेंगे, बाय हुक और बाय क्रुक। अगर इसको सेंटेंस में आपको यूज करके मैं आपको बताऊं तो क्या कह सकते हैं हम, I want this by hook और बाय क्रुक, मुझे ये चाहिए किसी भी तरीके से। नेक्स्ट क्या है, एप्पल ऑफ वंस आई। ये भी बहुत ही फेमस हमारा है। क्या है इसका मतलब, अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, वंस आई। वंस आई का मतलब किसी की आंख, और क्या एप्पल ऑफ वंस आई, किसी की आंखों का एप्पल। और एप्पल क्या हो का मतलब है यहाँ पे हमारा, एप्पल का मतलब है प्यारा। क्या है, किसी की आंखों का दुलारा, इसको हम हिंदी में कहेंगे, यानी कि आंख का तारा। और English में क्या कहेंगे हम लोग, पर्सन और things that one loves greatly, वो कोई भी चीज या पर्सन जिसको भी कोई बहुत पसंद करता है, यानी कि आंख का तारा। बहुत ही फेमस है ये और बहुत बार पूछने जाने वाला है। नेक्स्ट क्या है, इन एप्पल पाई ऑर्डर। अब देखिए इसका मतलब ये हमें खुद ब खुद बता रहा है। अब देखिए यहाँ पे एप्पल है, एप्पल मीन्स क्या है, सेब, और कहते हैं पाई ऑर्डर यानी कि एक अरेंज ऑर्डर में है, एक सीक्वेंस में रखे गए हैं, यानी कि बिल्कुल व्यवस्थित। क्या मतलब है इसका, बिल्कुल व्यवस्थित। और English में in very neat and tidy condition, एकदम व्यवस्थित तरीके से सही कंडीशन में।
नेक्स्ट देखिए क्या है, एट द इलेवेंथ आवर। अब देखिए जैसे कि आपने किसी से आठ बजने का टाइम दिया और आप पौने सात पे नहीं पहुंच पाए, सात पचास पे भी नहीं पहुंच पाए, लेकिन आप क्या पहुंच गए, सात पचपन पे पहुंच गए, यानी कि अंतिम कुछ मिनटों में आप टाइम से वहां पे पहुंच गए। तो इसका भी वही मतलब है। देखिए यहाँ पे क्या है, एट द इलेवेंथ आवर, यानी कि अंतिम क्षणों में। इसका क्या मतलब आया हमारा, अंतिम क्षणों में। और English में क्या हम कहेंगे, when it is almost too late, यानी कि जब बहुत देर होने वाली थी उससे पहले, बहुत देर होने से पहले। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, बेगर डिस्क्रिप्शन। अब देखिए डिस्क्रिप्शन का तो आप मतलब समझ ही रहे होंगे, डिस्क्रिप्शन मीन्स होता है कि वर्णन देना। अब बेगर डिस्क्रिप्शन का यहाँ पे क्या मतलब है हुआ, बेगर डिस्क्रिप्शन का मतलब हुआ कि टू बी एक्सट्रीम, यानी कि बहुत ज़्यादा कर देना, और हिंदी में हम कहेंगे वर्णन से परे। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, born with a silver spoon in one's mouth. अब इसका मतलब अगर सेंटेंस के अकॉर्डिंग देखें तो क्या बन रहा है कि बॉर्न मीन्स जन्म लिया, विद अ सिल्वर स्पून, चांदी का स्पून, स्पून मीन्स चम्मच के साथ, इन वंस माउथ अपने मुंह में, यानी कि बच्चा अपने मुंह में चांदी का चम्मच लेके पैदा हुआ। ये तो इसका मतलब हुआ कि लाइन बाय लाइन अगर हम इसको देखें तो ये मतलब है। लेकिन कहना क्या चाह रहे हैं यहाँ पे, सेंस देखिए क्या है कि जब वो बच्चा पैदा हुआ तो उसको चांदी के चम्मच के साथ खिलाया गया, कुछ भी खिलाया गया वो किससे खिलाया जाता है, चांदी के चम्मच से। और चांदी के चम्मच से वही खिला सकते हैं, वही लोग खिला सकते हैं अपने बच्चों को जिनके पास बहुत पैसा होगा, जिनके यहाँ चम्मच भी किसके होंगे, चांदी के होंगे। यानी कि मतलब इसका क्या हुआ, born in a rich family, एक रिच परिवार में जन्म लेना। और हम हिंदी में क्या कहेंगे, संपन्न परिवार में पैदा होना, रिच फैमिली में जन्म लेना। नेक्स्ट देखिए क्या है, ब्रेक द न्यूज। अब देखिए इसका क्या मतलब हुआ, न्यूज को ब्रेक कर देना, यानी कि समाचार को सुना देना, बता देना। तो इसका क्या हुआ English में हमारा मतलब टेल न्यूज टू समवन, किसी को समाचार दे देना या समाचार बता देना। लेकिन अगर इसका एग्जैक्ट मतलब देखें हम हिंदी में, उसका मतलब पता चलता है एग्जैक्ट क्या हुआ। एग्जैक्ट मतलब हुआ कि रहस्योद्घाटन करना, यानी कि रहस्य को खोल देना, कोई सीक्रेट था उसको ब्रेक कर देना, सभी को वो सीक्रेट बता देना। हिंदी में इसका मतलब निकलता है और जो English में है वो सही से इसका मतलब नहीं दे पा रहा है यहाँ पे। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स। मतलब क्या होता है कि जब कोई काम आप रुक रुक के करते हैं, जैसे कि काम को किया फिर ब्रेक ले लिया, फिर किया फिर ब्रेक ले लिया, तो उस तरीके के काम को करने के लिए by fits and start word आता है। क्या आता है word, by fits and starts. अब इसका मतलब क्या हुआ, English में पहले देखते हैं, frequently stopping and starting again, यानी कि तेजी से रुकना और फिर काम को शुरू कर देना, यानी कि रुक रुक के काम करना है। हिंदी में क्या कहेंगे, किसी कार्य को रुक रुक के करना, करना फिर रुकना, फिर करना फिर रुकना, बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स।
With in an ace of, इसका सीधे से मतलब देख लीजिए क्या है, वेरी क्लोज टू, यानी कि किसी चीज के बहुत निकट होना। जब आप टू क्लोज टू एनीथिंग होंगे तो वहां पे within an ace of use हो जाएगा। क्या यूज हो जाएगा? With in an ace of, यानी कि बहुत निकट होना, किसी भी चीज के बहुत करीब होना। नेक्स्ट देखिए क्या है, turn over a new leaf. अब देखिए इसको दो तरीके से हम लोग देखते हैं, इसको हम दो तरीके से ऐसे देखते हैं, इसके हमारे दो मतलब निकलते हैं। एक तो बिजनेस से मतलब निकलता है और दूसरा निकलता है व्यवहार से। क्या मतलब निकलता है? यानी कि अपना बिजनेस को बदलना, एक बिजनेस में आप काम कर रहे थे उसको चेंज करके दूसरा बिजनेस करना, या अपने व्यवहार को बदलना, यानी कि अपने स्वभाव को बदलना, उसके मतलब भी हमारा यही निकलता है turn over a new leaf. यानी कि जब आप अपना व्यवहार बदल देते हैं, और व्यवहार क्यों बदलेंगे? अच्छाई के लिए। बिजनेस क्यों बदलेंगे? और बेहतरी के लिए। जब बेहतरी के लिए आप बिजनेस या अपना व्यवहार बदलते हैं तो वहां पे यही वर्ड कहा जाता है turn over a new leaf. English में देखिए क्या इसका हुआ, change one's behaviour for the better, यानी कि अच्छाई के लिए अपना बिहेवियर चेंज कर देना या बिजनेस चेंज कर देना। नेक्स्ट देखिए क्या है, टॉक टर्की। अब इस देखिए इसका मतलब क्या हुआ, have a serious honest practical discussion, यानी कि एक सीरियसली डिस्कशन, हॉनेस्ट डिस्कशन और प्रैक्टिकल डिस्कशन, उन तीनों का मिक्सचर आपका क्या है, टॉक टर्की। तीनों के लिए आप टॉक टर्की कहेंगे। और हिंदी में क्या कहेंगे, व्यवहारिक एवं ईमानदारीपूर्ण वार्तालाप। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, talk through a hole in one's hat. अब देखिए इसका मतलब आप जब इस लाइन टू लाइन समझेंगे तो ही इसमें आपका इसका मतलब समझ में आ जाएगा, सेंस निकल आएगा। क्या करेंगे, टॉक मीन्स बात करना, थ्रू अ होल, होल के जरिए बात करना, इन वंस हैट, जो कि किसी के हैट में होल है। यानी कि ऐसे जब आप बात करेंगे तो क्या है, वो एक तरीके से टाइम का वेस्ट ही तो है, टाइम बर्बादी करना है। यानी कि इसका मतलब क्या हो गया, टॉक नॉनसेंस, बकवास करना, बर्बाद यानी कि व्यर्थ की बात करना, ये हिंदी में इसका मतलब होगा। और English में मैंने बताया टॉक नॉनसेंस, बकवास करना। ओपन एंड एबव बोल्ड, इसका मतलब देख लीजिए हॉनेस्ट एंड फेयर, ईमानदारी और फेयर, सच्चाई। नेक्स्ट देखिए क्या है, सेफ एंड साउंड, मतलब देखिए सीधे से इसका अच्छी अवस्था में, यानी कि बेटर कंडीशन में। और English में क्या कहा जाएगा, वेल। क्या वेल, वेल मीन्स अच्छा होना, अच्छी अवस्था में होना। नेक्स्ट देखिए क्या है, रन रॉयट। रन रॉयट का हमारा मतलब होता है कि जंगली व्यवहार करना, ऐसा व्यवहार करना जो कि जानवर के जैसा हो, वाइल्डली बिहेव करना। और English में कहेंगे behave in a wild way.
नेक्स्ट देखिए क्या है, रीड बिटवीन द लाइंस। अब ये तो बहुत अच्छा है आपका, क्या मतलब है read between the lines, lines के बीच का रीड करना। लाइंस के बीच का मतलब क्या है हमारा, छिपा हुआ अर्थ निकालना, यानी कि लाइंस के बीच में जो अर्थ छिपा है उसको खोजना। नेक्स्ट देखिए क्या है, the pros and cons. Pros and cons का मतलब आगा पीछा, या हम कहेंगे सकारात्मक एवं नकारात्मक, यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव और अपवर्ड्स एंड बैकवर्ड्स, हम English में ऐसा कहेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेर फिश। अब देखिए फिश तो आप जानते ही होंगे, फिश मिस मछली, और क्वेर फिश, क्वेर फिश को नहीं, नहीं जानते होंगे। क्वेर फिश क्या है यहाँ पे, मतलब इसका समझिए क्या है, मतलब स्ट्रेंज पर्सन। क्वेर फिश आपके लिए क्या थी, स्ट्रेंज थी ना, नई चीज़ थी आपके लिए, अभी मैंने आपको बताया, इससे पहले तो आपने नहीं सुना होगा। तो वहां पे क्वेर फिश का मतलब हुआ स्ट्रेंज पर्सन, यानी कि अजीबो गरीब। हिंदी में हम क्या कहेंगे, अजीबो गरीब। पोक वंस नोज इन और इनटू, तो ये तो बड़ा ही यूज किए जाने वाली है हमारा, लोग यूज भी करते हैं। क्या कहते हैं ना, अपनी नाक मत अड़ाओ। क्या कहते हैं, अपनी नाक मत अड़ाओ, यानी कि अपने में रहो, ये मैटर आपसे नहीं रिलेटेड है। जब वो ऐसा कहना चाहते हैं तो वहां पे वो कहते हैं don't poke your nose in the matter, यानी कि इस मैटर में अपनी नाक मत अड़ाओ। तो इसका क्या मतलब हुआ, इंटरफेयर इन, हस्तक्षेप करना। क्या हुआ, हस्तक्षेप करना, इंटरफेयर करना। अब नेक्स्ट क्या है, प्ले द फील्ड. अब प्ले द फील्ड का क्या मतलब है कि फील्ड के अनुसार खेलना, यानी कि फील्ड के अनुसार खेलना। ऐसा मैच में लोग कहते हैं कि जब प्लेयर बहुत अच्छा खेल रहा होता है तो वो फील्ड के अनुसार कहते हैं खेल रहा है, कि जहां पे प्लेयर नहीं लगा है वहीं पे शॉट मार रहा है। लेकिन उसका इससे क्या रिलेशन है, उसका इससे क्या रिलेशन है, ये रिलेशन है। देखिए इसका क्या मतलब है, choose among a number of different possibilities, यानी कि जो बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं उसमें से चूज करना, चुनना, यानी कि हिंदी में क्या कहेंगे कि विभिन्न संभावनाओं से चुनना। यानी कि वहां पे भी क्या हुआ कि अपने अकॉर्डिंग वो खेल रहा था, अपने अकॉर्डिंग चुन रहा था, और यहाँ पे भी उसका क्या मतलब हुआ कि अपने अकॉर्डिंग विभिन्न संभावनाओं में से कुछ को चुनना, किसी भी एक चीज को चुनना। अब नेक्स्ट क्या है, out of the blue. Out of the blue का क्या मतलब है यहाँ पे हमारा, यानी कि नॉट एक्सपेक्टेड, जिस चीज को एक्सपेक्ट नहीं किया गया था वो चीज, तो हिंदी में हम क्या कहेंगे, अनपेक्षित। नेक्स्ट क्या है, an apple of discord. Apple of discord का मतलब क्या होगी, जैसे कि कोई दो लोग हैं उसमें एक एप्पल दे देना। अब दो लोगों के लिए एक एप्पल क्या हो गया, वहां पे झगड़ा हो गया ना, तो झगड़े का कारण क्या हो गया, वो एप्पल हो गया। तो वही है यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, यानी कि झगड़े का कारण। एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड का क्या मतलब हुआ, झगड़े का कारण, यानी कि केस ऑफ क्वेरल, यानी कि क्वेरल मीन्स क्या होता है हमारा, क्वेरल मीन्स होता है झगड़ा, लड़ाई। अब नेक्स्ट क्या है, विद ओपन आर्म्स। क्या होता है कि जब कोई मेहमान आता है तो हम उसको दोनों हाथों से क्या करते हैं, गले लगाते हैं ना, यानी कि हाथों को खोलते हैं, स्वागत करते हैं। तो ये उसका क्या मतलब हुआ हमारा, यानी कि खुशी खुशी स्वागत करना। जब मेहमान का खुशी खुशी स्वागत करते हैं तो वहां पे वो कह सकता है with open arms, you welcome me with open arms, आपने मेरा खुशी खुशी स्वागत किया। अच्छा, English में क्या होगा यहाँ पे हमारा, टू वेलकम वंस हैप्पीली, यानी कि खुशी के साथ स्वागत करना, वेलकम करना। नेक्स्ट देखिए क्या, ऑफ नो अवेल, इसका मतलब हुआ ऑफ नो यूज, यानी कि लाभहीन, कोई फायदा नहीं है, ऑफ नो अवेल का मतलब। नेक्स्ट देखिए क्या, एट ए स्टोन्स थ्रो, इसका भी सीधे से मतलब देखिए क्या बना, at a very short distance. Stones throw यहाँ पे कहना है ना, स्टोन्स थ्रो यानी कि पत्थर के पास, यानी कि at a very short distance, बहुत करीब से, और हिंदी में कहेंगे थोड़ी दूरी पर, बहुत करीब से। तो गाइस आज के इस video में मैंने आप लोग को जो Idioms Phrases दिए हैं, कोशिश भी की है अच्छे से समझाने की, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इनको आप देखिए video को, अगर नहीं याद होता तो video को रिवर्स करके भी आप देख सकते हैं। और ये जो लास्ट में आपको मैंने 5 दिए हैं, इनको आप देखिए, कमेंट में मुझे बताइए। 3 इसी में से हैं और मैं आपको 2 बता देता हूँ, 2 मैंने अलग से दी, इसलिए दिए हैं क्योंकि आप उनको सोचिए, खोजिए क्या है, और उससे आपकी नॉलेज बढ़ेगी। तो video अच्छा लगा है तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Thanks for watching this video.